हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? I hope you are good. इससे पहले वाले वीडियो में हमने परिवार के बारे में पढ़ा था, इस वीडियो में हम मित्रता के बारे में पढ़ेंगे। तो let we start, देखते हैं मित्र। बालक के कार्यों में उसका सहयोग करने वाला अथवा उसके साथ खेलने वाला बालक उसके उसका मित्र कहलाता है। यह आवश्यक नहीं है कि समुदाय के सभी बालकों के साथ बालक के संबंध अच्छे हो। जिन बालकों के साथ बालक का संबंध अच्छा होता है या जिनके साथ वह रहना व कार्य करना, खेलना पसंद करता है, तो हम उसे मित्र या friend की संज्ञा देते हैं। मित्रता एक ऐसा रिश्ता होता है जो अन्य रिश्तों के भांति थोपा नहीं जाता। अपनी सुरक्षा एवं रुचि के अनुसार देख परख कर मित्र चुनने की स्वतंत्रता होती है। यह एक ऐसा संबंध होता है जो लोगों के मनों को जोड़ता है और इसी के आधार पर एक दूसरे के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। मित्रों के बीच के आपसी संबंध को ही हम क्या कहते हैं? मित्रता कहते हैं। आगे देखते हैं मित्रता का वर्गीकरण। उपयोग की मित्रता। इस प्रकार की मित्रता में मित्र वही होता है जिसमें मित्रता में अपना हित दिखाई देता है। मीन्स मित्रता भी कई प्रकार के होते हैं। उपयोग की मित्रता, जो दोस्त काम हो तब तो मित्रता का फायदा उठाता है, वरना कुछ नहीं। आनंद की मित्रता, इस प्रकार की मित्रता में मित्रों के बीच आपसी हित को लेकर सहमति होती है एवं जो अपनी आपसी खुशी के बीच मित्रों आपसी खुशी मित्रों के बीच बांटते हैं। अच्छी मित्रता, इस प्रकार की मित्रता में दोनों मित्रों के बीच आपसी सम्मान का भाव होता है और एक दूसरे के साथ आनंद लेते हैं। इसमें मित्रता हित पूर्ति व आनंद के लिए नहीं होती। तो CTET में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मित्रता के वर्गीकरण होता है तो सबसे अच्छी मित्रता किस मित्रता को हम अच्छी मित्रता मानते हैं, तो उसका ऑप्शन है हमें दिया जाएगा उपयोग की मित्रता, आनंद की मित्रता, अच्छी मित्रता या उपरोक्त सभी। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा अच्छी मित्रता है जो मित्रता के वर्गीकरण का सबसे बेस्ट मित्रता मानी जाती है। मित्रता का महत्व, मित्र एवं मित्रता का महत्व बच्चों के सर्वांगीण विकास में सहायक सिद्ध होता है। इस प्रकार से मित्रता के कुछ महत्वपूर्ण महत्व निम्नलिखित हैं। एक मित्र बालक के खेलकूद व अन्य कार्यों को संपन्न करने में सहायक होता है। एक अच्छा मित्र बालक को कुसंगति से बचाने की कोशिश करता है। एक अच्छा मित्र ही सामाजिक आदर्श एवं मूल्यों को सिखाता है। अच्छा मित्र बच्चों को पार्श्विक प्रवृत्ति अपनाने से बचाता है। बच्चों के मानसिक विकास में भी मित्रता एवं मित्र की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। कहते हैं जैसी संगत वैसी रंगत। तो जिन बच्चों के साथ बच्चा रहता है उन्हीं की तरह सीखता है, उन्हीं की तरह उसका मानसिक विकास, मित्रता होती है, बोलचाल सब कुछ वैसे ही सीखता है। संबंध, रिलेशन। संबंध वह बुनियाद होती है जिसमें दो अथवा दो से अधिक लोग खून या विवाह और भावनाओं के आधार पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं।
बालक परिवार बालक परिवार के सदस्यों एवं रिश्तेदारों रिश्तेदारों से प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से आदर्शों, मूल्यों, रीति रिवाजों एवं आदर्श विश्वासों आदि को धीरे धीरे सीखता है। बालक के सभी संबंधों, संबंधियों का उससे व्यक्ति, व्यक्तित्व के विकास पर प्रभाव पड़ता है। बालक के सभी संबंधियों का उसके व्यक्तित्व के विकास पर प्रभाव पड़ता है, किंतु परिवार के प्रमुख सदस्यों का उस पर गहरा प्रभाव पड़ता है। जैसे बालक बड़ा होता है वैसे वैसे वह अपने माता पिता, भाई बहनों और परिवार के अन्य सदस्यों के संपर्क में आते हुए प्रेम, सहानुभूति, सहनशीलता और सहयोग आदि अनेक सामाजिक गुणों का, गुणों को आत्मसात करने लगता है। आगे दिया हमें, यह आवश्यक नहीं है कि प्रत्येक बालक के परिवार में चाचा चाची, बुआ फूफा जैसे संबंध विद्यमान हो। कक्षा में मौजूद बच्चों की पारस पारिवारिक विविधता से शिक्षक बालकों को इसके विषय में विभिन्न प्रकार की जानकारी उपलब्ध करा सकता है। संबंधों का वर्गीकरण, वैवाहिक संबंध और समरक्त संबंध। वैवाहिक संबंध सामान्य तौर पर इस प्रकार के संबंध परिवार के कारण उत्पन्न होते हैं, जैसे पति पत्नी, सास बहू आदि। समरक्त संबंध में हम क्या शामिल करते हैं? इस प्रकार के संबंध में रक्त के आधार पर बनते हैं। इन संबंधों की सामाजिक स्वीकृति आवश्यक होती है, जबकि प्राणी शास्त्रीय संबंधों में स्वीकृति आवश्यक नहीं होती, जैसे माता पिता, पुत्र पुत्री के बीच का संबंध। आगे देखते हैं कार्य एवं खेल। कार्य और खेल किस प्रकार बच्चे के लिए आवश्यक होता है। कार्य की ज़िम्मेदारी वयस्कों की होती है, तो वहीं खेल कूदों के लिए, खेल कूद के लिए खेल कूद बच्चों के लिए अनिवार्य होता है। बच्चे स्वयं को खेल कूद में व्यस्त रखते हैं। इस कार्य में उन्हें परिवार के सदस्यों से सहयोग प्राप्त होता है। बाल्यावस्था से ही बालकों में रचनात्मक प्रवृत्ति विकसित होने लगती है। कौन सी अवस्था से? बाल्यावस्था में ही बच्चों में रचनात्मक प्रवृत्ति विकसित होने लगती है। रचनात्मक खेल वे सक्रिय खेल हैं जिनसे बच्चों को कुछ नया करने की कल्पना शक्ति मिलती है। बाल्यावस्था से ही बालकों में रचनात्मक प्रवृत्ति विकसित होने लगती है। वस्तुतः रचनात्मक खेल कल्पनात्मक खेलों से अत्यधिक समानता रखते हैं, क्योंकि रचनात्मकता और कल्पना शक्ति द्वारा प्रभावित होती है। जो हमारी रचनात्मकता है वह कल्पना शक्ति मीन्स जितनी बच्चे की सोचने की शक्ति होती है उसी के अनुसार बच्चा किसी नई चीज़ का निर्माण करता है, किसी चीज़ नई चीज़ की रचना करता है। खेल खेल में बच्चे सहज रूप से सीखते हैं। बालकों को विभिन्न प्रकार के प्रयोगों एवं खेल द्वारा सीखना अधिक आसान हो जाता है तथा इसे पाठ भी रुचिकर हो जाता है। आरंभ में वस्तुओं को एक के ऊपर एक लगाना, ब्लॉक जोड़कर आकृतियाँ बनाना आदि रचनात्मक खेल बालकों द्वारा खेले जाते हैं। प्रोजेक्ट विधि, किंडरगार्टन विधि, मॉन्टेसरी विधि, डाल्टन विधि, ह्यूरिस्टिक विधि, बेसिक शिक्षा इत्यादि खेल कूद एवं सामान्य क्रियाकलापों द्वारा बच्चों को शिक्षा देने की प्रमुख विधियाँ प्रचलित हैं। जो खेल से संबंधित है, जो इस बात से सहमत है कि बच्चों को खेल खेल में सिखाना चाहिए, वे कौन सी विधियाँ? प्रोजेक्ट विधि, किंडरगार्टन विधि, मॉन्टेसरी विधि और डाल्टन विधि और ह्यूरिस्टिक विधि, बेसिक शिक्षा। खेल का बालकों के विकास में योगदान। खेल कूद से बच्चों का शारीरिक एवं मानसिक विकास होता है, इसीलिए इसके महत्व को हम निम्नलिखित रूप में देखते हैं। यह बच्चों के शारीरिक, सामाजिक एवं ज्ञानात्मक अक्षमता के विकास में सहायक होता है। इससे बच्चे स्फूर्तिवान, एक्टिव बनते, बने रहते हैं और साथ ही नियमित रूप से क्रियाकलाप करते हैं। इससे शरीर की मांसपेशियाँ, हड्डियाँ मज़बूत होती हैं, रक्त का संचारण, संचार सुचारू रूप से होता है, पाचन क्रिया सुदृढ़ होती है, शरीर को अतिरिक्त ऑक्सीजन मिलती है और फेफड़े मज़बूत होते हैं। खेलकूद के दौरान शारीरिक अंगों की शारीरिक अंग सक्रिय रहने के कारण शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। खेल कूद बच्चों के मानसिक विकास को तीव्र तीव्रता प्रदान करता है। खेल कूद भावनात्मक रूप से रूप से कमज़ोर बच्चों के लिए थेरेपी थेरेपी मीन्स उपचार का काम करता है, जिससे वह सामाजिक परिवेश में समायोजन स्थापित कर लेते हैं। यह बच्चों को स्वयं निर्माण लेने में सक्षम बनाते हैं। खेल कूद बच्चों की शिक्षा में भी महत्वपूर्ण योगदान निभाते हैं, इसीलिए बालकों की शिक्षा में खेल कूद का उचित स्थान दिया जाता है। तो ये हमारा टॉपिक था मित्रता के बारे में। तो ये टॉपिक्स वेरी CTET के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। तो आपसे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। Okay, thank you, bye.